Okay okay, good morning. ये कौन सी गुड मॉर्निंग है, अच्छे से बोलो। Very good. अभी तो क्लासेस चालू ही हुई है ना, तो जोर से गुड मॉर्निंग बोलना चाहिए अपने को। क्या आठ बजे ही हो गई थी हमारी तो मैम? सही बात है। अभी तो बेटा बहुत दिन आठ बजे चालू होगी और फिर जब आठ बजे बंद हो जाएगी तो तुम्हें पता चलेगा तुम्हें छः बजे उठ के पढ़ना पड़ रहा है। तो अभी तो फिर भी अच्छा सीन चल रहा है तुम्हारा। Let the exams come, है ना। Okay, without wasting any further time हम बात करेंगे हमारे चैप्टर की जो हमने कल ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया था, आपका economics का चैप्टर नंबर सेवन की यूनिट नंबर वन, जहां कल हम लोग बात कर रहे थे publicfinance के बारे में। याद है कुछ? हाँ, publicfinance का एक छोटा सा मीनिंग बताया था मैंने, वन लाइनर मीनिंग बताया था, जरा वो बता दो फिर टॉपिक पर चलेंगे। हाँ, यस, कौन कौन रेज कर रहा है फंड्स? हाँ, so how the government raise the funds and make the expenditures out of it, कैसे गवर्नमेंट अपनी इकोनॉमी को क्या कर रही है, मेंटेन कर रही है, वो सारी बातें publicfinance में काउंट होती है। कल अगर आपको याद हो, बातें नहीं, अगर आपको याद हो कल हमने दो चीजों की बात करी थी, दो लोगों की बात करी थी। एक था एडम स्मिथ और दूसरा कौन था? रिचर्ड मसग्रेव। तो भाई ये लोग का जो थॉट्स थे वो एकदम ऑपोजिट थे। किस चीज के बारे में? कि किसी भी देश की इकोनॉमी में गवर्नमेंट का इंटरवेंशन कितना होना चाहिए। सो एडम स्मिथ साहब कहते थे कि भाई बहुत लिमिटेड होना चाहिए, आप नेशनल डिफेंस का काम कर लो, आप पब्लिक वर्क्स का काम कर लो, that's it, उसमें भी आपका काम चल जाएगा। लेकिन रिचर्ड मसग्रेव कहते हैं ऐसा नहीं है। उन्होंने थ्री टायर टेक्सोनॉमी बनाकर दी कि गवर्नमेंट इंटरवेंशन तीन चीजों में तो स्पेसिफिकली होना ही चाहिए, जिसमें से पहला अपन ने कल बात करी थी किसकी? एग्जैक्टली, बोलो सब बोलो, याद होगा ना उससे, बोलो। रिसोर्स एलोकेशन के अंदर होना जरूरी है। दूसरा उन्होंने बोला इनकम रीडिस्ट्रीब्यूशन के अंदर होना बहुत ही जरूरी है। और तीसरा उन्होंने क्या बोला? यस, मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबलाइजेशन के अंदर होना जरूरी है। और इसी का पहला टॉपिक कल अपन लोगों ने स्टार्ट किया था, जिसका नाम क्या है? Resource allocation. Okay, resource allocation में कल अपन ने क्या बात करी थी बेटा, कि रिसोर्स एलोकेशन करना ही क्यों पड़ रहा है? Because एक बहुत बड़ी क्रिटिकल प्रॉब्लम है। वो क्या है? The resources are very limited and the wants are unlimited, and secondly one resource has alternative and multiple uses. Okay, ये बात कल हमने करी थी कि भाई करना क्यों पड़ रहा है रिसोर्स एलोकेशन, क्योंकि ये प्रॉब्लम है। Okay, अब हम लोग आज एक और डेफिनेशन की बात करेंगे। देखो, उसका नाम है एलोकेटिव एफिशिएंसी। ये कलर चेंज कर लेते हैं, ब्लैक टू ब्लैक अच्छा नहीं लग रहा मुझे, ये कौन सा अच्छा है, चलो कोई बात नहीं। ओके, एलोकेटिव एफिशिएंसी की बात करेंगे। ये बात मैं कल आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, एलोकेटिव एफिशिएंसी क्या होता है, पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा। देखो, एलोकेटिव एफिशिएंसी का मतलब है utilizing the limited resources to produce the goods and services that would maximize the value to the society. ये बात अपन कल कर चुके हैं। लिमिटेड रिसोर्सेज को इस तरह से यूज करना कि उसमें से मैक्सिमम वैल्यू निकल कर आ सके, that is the allocative efficiency. Allocative efficiency achieves the largest possible output of goods and services from the existing stock of resource and technology. जो रिसोर्स, जो टेक्नोलॉजी हमारे पास अवेलेबल है, जो अभी एग्जिस्टेंस में है, उनका कैसा यूज करना, एफिशिएंट यूज करना ही क्या कहलाता है, एलोकेटिव एफिशिएंसी। अब आज जो क्वेश्चन हमें डील करना है, आपकी बुक में ऐसे क्वेश्चन करके नहीं लिखा हुआ, पर नोट्स में आप ऐसे ही पढ़ोगे। क्वेश्चन हमारे पास आज क्या डील करना है हमें, Why do market fail? To give the right answer to the question as to how the resources can be efficiently utilized and what goods should be produced and in what quantity. सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि जब हमें पता है कि प्रॉब्लम है तो भी मार्केट इस क्वेश्चन का आंसर देने में फेल क्यों हो जाते हैं। इसका मतलब है बेसिकली रिसोर्सेज का इफेक्टिव यूटिलाइजेशन क्यों नहीं हो पाता है, उनका अच्छे से एलोकेशन क्यों नहीं हो पाता है, हम ये बात क्यों नहीं समझ पाते कि कौन सा गुड़ कितना प्रोड्यूस होना चाहिए। इस क्वेश्चन का आंसर क्यों नहीं मिल पाता है, मार्केट फेल क्यों होता है। ओके, आप अगर देखोगे आपके मॉड्यूल में तो हमारी जो यूनिट नंबर टू है उसका नाम ही क्या है, marketfailure. ओके, उसका नाम ही क्या है, पूरी यूनिट में आप क्या पढ़ोगे, marketfailure. यहाँ उसका एक हल्का सा आपको हिंट बस देखने को मिलेगा, ठीक है। चलो देखो आंसर, आंसर क्या है इसका। Efficient allocation of available resources in an economy is assumed to take place only when, ए Shanti, only when markets are perfectly competitive and economic agents make rational choices. ये क्या बोलते हैं, ये ऊपर दिया गया जो क्वेश्चन है ना, जो प्रॉब्लम है, उसका आंसर या वो चीज तभी सॉल्व हो सकती है जब दो चीजें होंगी। क्या होगा, एक तो मार्केट क्या होगा, परफेक्टली कॉम्पिटिटिव, इसका मतलब जो कंपटीशन है मार्केट में वो कैसा होगा, फेयर होगा, अच्छा होगा, परफेक्ट होगा। और दूसरा, जब इकोनॉमिक एजेंट दिमाग लगाकर चीजें बनाएंगे और खरीदेंगे। इकोनॉमिक एजेंट कौन होता है पता है, प्रोड्यूसर्स एंड कंज्यूमर्स। बेसिकली अपन लेमैन लैंग्वेज में बात करें तो प्रोड्यूसर्स और कंज्यूमर्स जब दोनों ही रेशनल, रेशनल का मतलब क्या होता है बेटा, दिमाग लगाकर कोई डिसीजन लेंगे, और मार्केट जब परफेक्टली कॉम्पिटिटिव होगा तो ही ये एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज वाला जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो सकता है।
इन रियलिटी, पर रियलिटी क्या है बेटा, markets are never perfectly competitive and market failure which hinder efficient allocation of resources occur mainly due to following reason. देखो सबको पता है, इन्होंने तो आंसर दे दिया। पहले क्वेश्चन क्या बोला कि कितना गुड्स बनना चाहिए, इस बात का आंसर अपने को क्यों नहीं मिलता या फिर क्या होगा। तो इस बात का आंसर क्या है कि भाई ये काम सही तब से हो सकता है जब मार्केट क्या होगा, परफेक्टली कॉम्पिटिटिव होगा। और दूसरा क्या बोला इन्होंने, जब रेशनल चॉइसेस करी जाएगी। लेकिन रियलिटी क्या है, मार्केट कभी भी परफेक्टली कॉम्पिटिटिव नहीं होता और इसीलिए वो क्या होता है, फेल होता है। Okay, there are a lot of reason जिसके कारण मार्केट क्या होता है, फेल होता है और एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज प्रॉपर नहीं हो पाते। अब कुछ रीजंस इन्होंने यहाँ पर दिए हैं। पहला रीजन जो अभी ऊपर इन्होंने बताया, इसको फिर से हाईलाइट किया है, इम्परफेक्ट कंपटीशन। देखो कोई भी मार्केट तुम ले लो, तुम चाहे कितना भी अच्छा कंपटीशन एक्ट ले आओ, चाहे तुम कितना भी अच्छा कंपटीशन करने की कोशिश कर लो, ये मोनोपोली जो वर्ड है ना, ये बहुत काम खराब करता है। ठीक है, देखो जब किसी भी आदमी की, किसी भी बिजनेस की, किसी भी रिसोर्स पे क्या होती है, मोनोपोली होती है, तो उस रिसोर्स का एफिशिएंट यूटिलाइजेशन कभी भी हो ही नहीं सकता। जहां वो रिसोर्स ज्यादा यूज होना चाहिए या जहां वो रिसोर्स कम यूज होना चाहिए, जिसको और लोग भी उसको यूज कर सके, वो तो चांस ही नहीं मिलता ना। चांस क्यों नहीं मिलता? क्योंकि वहां पर उस आदमी की, उस बिजनेस की क्या हो जाती है, मोनोपोली हो जाती है। और इसीलिए कंपटीशन कैसा हो जाता है, इम्परफेक्ट हो जाता है। तो रिसोर्स जब एक ही आदमी के पास है, मोनोपोली है, तो उसका एलोकेशन प्रॉपर हो ही नहीं सकता। तो पहला तो ये रीजन हो गया। दूसरा, और उसके कारण देखो इन्होंने क्या बोला है कि गुड्स का कभी कभी अंडर प्रोडक्शन होता है और प्राइसेस बहुत ज्यादा क्या हो जाती है, हाई हो जाती है। दूसरा रीजन इन्होंने क्या बताया, market typically fail to provide the collective public goods. Public goods क्या होते हैं, ये आपका जनरल क्वेश्चन है वैसे बहुत। पब्लिक गुड्स क्या होते हैं, बोलो बोलो। हाँ हाँ हाँ, मतलब डेफिनेशन बोलूं तो ऐसे गुड्स जो सब लोग कॉमनली यूज करते हैं, the goods which are commonly used by everyone. और अगर मैं एक्सप्लेन करूं तो ऐसे गुड्स जिसका यूसेज अगर तुम कर रहे हो तो वो तुम्हारे लिए कम नहीं पड़ते। अगर रोड का यूज मैं कर रही हूँ तो क्या वो तुम्हारे लिए कम पड़ जाएगी? हाँ, ऐसा होगा। ट्रांसपोर्ट का यूज अगर मैं कर रही हूँ तो क्या वो तुम्हारे लिए कम पड़ जाएगा? नहीं। तो ये सब क्या होते हैं, पब्लिक गुड्स होते हैं, the goods which are used by everyone in common. ठीक है, तो दूसरा रीजन है marketfailure का, market typically fail to provide the collective public goods. कोई पब्लिक गुड्स प्रोवाइड करना ही नहीं चाहता। ठीक है, जैसे कि डिफेंस है, आपकी रोड्स है, आप जो ये बातें कर रहे हो, बेसिकली इस टाइप की चीजों में कोई आना ही नहीं चाहता है। तो जो लोग हैं वो खाली वही प्रोडक्ट्स और सर्विसेज देना चाहते हैं जिसमें क्या है, प्रॉफिट है, जिसमें उनका फायदा है। जो ये पब्लिक गुड्स है ना, इसके अंदर तो कोई फटाफट डील करना ही नहीं चाहता है। तीसरा रीजन, इनकम्प्लीट मार्केट। मार्केट में fail to produce the right quantity of merit goods. Merit और डीमेरिट गुड्स पता है तुम्हें क्या होता है?
मेरिट गुड्स क्या होता है? Which provides benefit to the society, जैसे कि education, जैसे कि हेल्थ केयर, हॉस्पिटल, समझ पा रहे हो? ऐसी चीजें, ऐसे गुड्स, ऐसी सर्विसेज जो कि लोगों को, सोसाइटी को क्या देती है, बेनिफिट देती है। अगर किसी को नहीं पता तो वो लिख भी सकता है। मेरिट गुड का मतलब क्या है? That provide benefit to the society, ठीक है। तो तीसरा प्रॉब्लम क्या है, हमारे पास जो मार्केट है ना वो इनकम्प्लीट है। इनकम्प्लीट क्यों है? लोग डीमेरिट गुड्स तो बहुत सारे बना रहे हैं। डीमेरिट का मतलब है जो नुकसान देते हैं लोगों को। अल्कोहल खतरनाक बन रहा है, ओके, स्मोकिंग जो सिगरेट्स है इतनी बन रही है। जो डीमेरिट गुड्स है बेसिकली वो तो इतना प्रोड्यूस हो रहा है, और जो मेरिट गुड्स है, मेरिट गुड्स का मतलब जो सोसाइटी को वेलफेयर देगा, फायदा देगा, उनको कोई बना ही नहीं रहा है या कम बन रहे हैं या फिर जितना बनना चाहिए उतना नहीं बन रहा है। तो दूसरा तीसरा पॉइंट क्या है? Incomplete market. चौथा पॉइंट क्या है भाई फेल होने का, हमारे नहीं मार्केट के, ठीक है। Common property resources are overused and exhausted individual pursuit of self interest. Common property का मतलब है, बातें नहीं, कॉमन प्रॉपर्टी का मतलब है, सबसे बेस्ट एग्जांपल है एनवायरनमेंट। जो चीज सबकी कॉमन है, हर आदमी सोच रहा है मेरी है एनवायरनमेंट, उसको क्या किया जा रहा है? ओवर यूज किया जा रहा है, एग्जॉस्ट किया जा रहा है। Externalities which arise when production and consumption of a good or service affect the third parties. यहाँ पे एक शब्द इंट्रोड्यूस किया गया है जिसका नाम है एक्सटर्नलिटीज। किसी को पता है एक्सटर्नलिटीज क्या होता है? अच्छा ओके, काफी अच्छा तूने बोला है। और अगर मैं और इजी लैंग्वेज में अगर एक्सटर्नलिटीज को डिफाइन करती हूँ तो पता है क्या होता है? जब किसी एक के द्वारा किया गया काम किसी दूसरे को इफेक्ट करता है उसको हम बोलते हैं एक्सटर्नलिटीज। क्या बोला मैंने? जब किसी एक पर्सन के द्वारा किया गया काम किसी दूसरे पर्सन को इंपैक्ट करता है उसे क्या बोला जाता है? एक्सटर्नलिटीज बोला जाता है। अब एक्सटर्नलिटीज ना, जैसे पता नहीं इसमें है कि नहीं है, लेकिन दो तरह की हो सकती है, एक होती है पॉजिटिव और एक होती है नेगेटिव। जैसे कि अगर मैं नेगेटिव एक्सटर्नलिटीज की बात करूं तो मैं एक मैंने एक फैक्ट्री लगा रखी है, उसमें से बहुत हार्मफुल केमिकल्स रिलीज हो रहे हैं, तो मेरा किया हुआ काम क्या कर रहा है, बाहर पॉल्यूशन क्रिएट कर रहा है, तो पॉल्यूशन क्रिएट करना is a negative externality. ऐसे ही अगर मैंने कोई काम किया है जो बाहर किसी को बेनिफिट दे रहा है बेसिकली, तो वो क्या हो जाएगी, पॉजिटिव एक्सटर्नलिटीज। तो ये बोल रहा है मार्केट फेल होने का रीजन है लोग एक्सटर्नलिटीज को कंसिडर ही नहीं करते, उनका काम निकलना चाहिए। अब वो कैसी एक्सटर्नलिटी मार्केट के अंदर प्रभाव पड़ रहा है उस पर उनका कोई भी ध्यान नहीं है। फिर बोलता है फैक्टर इमोबिलिटी, बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। हाँ, फैक्टर इमोबिलिटी, देखो कोई भी गुड्स या सर्विस प्रोड्यूस करने के लिए हमें फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन चाहिए, हमें लैंड चाहिए, लेबर चाहिए, आपको क्या चाहिए, कैपिटल चाहिए, सब कुछ आपको सारे के सारे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन चाहिए। लेकिन कभी कभी फैक्टर्स इमोबाइल हो जाते हैं।
Okay okay, कैसे? समझो कि कोई भी बैकवर्ड एरिया में रहकर काम करना ही नहीं चाहता। अब उस बैकवर्ड एरिया में बहुत सारे एम्प्लॉइज की क्या है, जरूरत है, लेकिन फैक्टर्स are immobile, वो वहां आना ही नहीं चाह रहे हैं, वहां पे फैक्टर मूव ही नहीं कर रहे हैं, तो वहां पर मार्केट डेवलप कैसे होगा? तो मार्केट तो डेफिनेटली क्या होगा, फेल ही होगा। फैक्टर क्या हो गए, इमोबाइल हो गए। तो वहां पर जो रिसोर्स एलोकेट होने चाहिए थे, कायदे से इस बैकवर्ड एरिया में मुझे सौ एम्प्लॉइज की जरूरत थी, रिसोर्स एलोकेशन प्रॉपर होता तो यहाँ पर भी कितने एम्प्लॉइज काम करते, सौ एम्प्लॉइज काम करते, लेकिन फैक्टर्स क्या हो गए, इमोबाइल हो गए, वो काम ही नहीं करना चाह रहे हैं वहां पर, वो मोबाइल ही नहीं होना चाह रहे हैं बेसिकली। तो इसीलिए क्या हो जाएगा, मार्केट फेल हो जाएगा, क्योंकि वहां पर जितने रिसोर्सेज एलोकेट होने चाहिए थे वो एलोकेट होंगे ही नहीं। एग्जाम्पल दिया है फैक्टर्स इमोबिलिटी। उसके बाद बात करते हैं इम्परफेक्ट इंफॉर्मेशन। यार ये तो बहुत कॉमन सा पॉइंट है, कभी कंज्यूमर को अच्छी इंफॉर्मेशन नहीं मिलती, कभी प्रोड्यूसर को ठीक से इंफॉर्मेशन नहीं मिलती, इसके कारण भी मार्केट क्या होता है, फेल होता है। और लास्ट में बोला गया है inequalities in the distribution of income and wealth, जो सबसे बड़ा इशू है, जो आगे आपको एक्सप्लेन किया जाएगा कि लोगों में बहुत ज्यादा इनइक्वालिटी है, है ना, वेल्थ में, इनकम में बहुत ज्यादा असमानता है, जिसके कारण भी रिसोर्स एलोकेशन प्रॉपर नहीं हो पाता। बहुत सारे रिसोर्सेज कुछ लोगों के हाथ में क्या है बेटा, एक तरह से उन्हीं के हैंड्स में they are subsumed, okay, तो जिसके और के हाथों में होने चाहिए वहां तो है ही नहीं। सो वेल्थ और इनकम में क्या है, इनइक्वालिटी है। So these are some reasons जो आपको यहाँ पर दिए हुए हैं। अब आगे क्या बोलते हैं, एक मिनट, ओके, अब ये बहुत सिंपल सिंपल बातें बोलेंगे। देखो, in the absence of appropriate government intervention, market failure may occur and the resources are likely to be misallocated with too much production of certain goods and too little production of other good. इसमें कोई समझाने की जरूरत है क्या, क्या लिखा हुआ है? आप अगर ठीक से पढ़ोगे मेरे साथ साथ तो शायद कुछ सेंटेंसेस मुझे समझाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। सिंपल सी बात बोली है, अगर गवर्नमेंट बीच में इंटरफेयर नहीं करेगी तो हमेशा रिसोर्स एलोकेशन कैसा होगा, इम्प्रॉपर होगा। कोई गुड्स तो बहुत ही ज्यादा बन जाएंगे जिसमें वो प्राइवेट लोगों को फायदा ही फायदा है, और जिनमें बिल्कुल भी फायदा नहीं है, डिफेंस है, रोड्स है, पब्लिक प्रोडक्ट्स है, ये सब बनेंगे ही नहीं या बहुत कम बनेंगे। इसीलिए गवर्नमेंट का इंटरवेंशन जरूरी है। गवर्नमेंट बीच में इंटरफेयर करती है, इंटरवेन करती है, रिसोर्स एलोकेट करती है, तो सब कुछ बराबर बनता है। ओके, उसके बाद फॉर एग्जाम्पल सोसाइटी में produce too much of demerit goods and too little of merit goods. The government can provide us with the goods and services that we cannot produce on our own or buy at a price from the market. और जो प्रोडक्ट्स बनने चाहिए और नहीं बनाते हैं ये प्राइवेट लोग, फाइनली वो कौन बना सकता है? सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट ही बना सकती है, जिसको हम बहुत नॉर्मल भावों में खरीद सकते हैं। When externalities are involved in the production and consumption of goods and services, prices do not reflect the true cost and benefit and government intervenes with the appropriate corrective measure. अभी लाइन बहुत सिंपल लग रही है पढ़ने में, पर इसमें ना बहुत बड़ा गहरा मीनिंग छुपा हुआ है।
ये लाइन क्या बोल रही है पता है? देखो ये बोल रही है, समझो अपन वही सेम एग्जाम्पल लेते हैं, ये फैक्ट्री है अपनी, ठीक है, यहाँ पर अपन केमिकल्स बना रहे हैं, बाहर जो गैसेस रिलीज हो रही है they are very very harmful. अब ये जो केमिकल बनकर मार्केट में बिक रहा है, डाइज बन रही है मानो, ठीक है, डाइज बन रही है या केमिकल्स बन रहा है, ये मार्केट में बिक रहा है। अब इसकी जो प्राइस होगी वो कैसे तय होगी कि भाई जो भी कॉस्ट लगेगी वो ऐड कर देंगे, ये ऐसे ही होगा, प्लस थोड़ा सा प्रॉफिट मार्जिन क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, और क्या निकल कर आ जाएगी इसकी फाइनल प्राइस निकल कर आ जाएगी। ऐसे ही तो प्राइस डिसाइड होगी ना इसकी। लेकिन अब एक दूसरा कॉन्सेप्ट सोचो, यहाँ से ये हार्मफुल गैसेस रिलीज हो रही है, जो कचरा रिलीज हो रहा है, साइड में एक नदी बहती है, रिवर, ओके, वो सारा का सारा कचरा कहाँ जा रहा है, उस रिवर के अंदर बेसिकली जा रहा है। अब ये रिवर का पानी क्या हो रहा है, गंदा हो रहा है। और यहाँ पर एक छोटा सा गांव है, ये रिवर का पानी वो कौन यूज कर रहा है, वो गांव वाले लोग यूज कर रहे हैं, और वो बीमार पड़ रहे हैं। बीमार पड़ रहे हैं, कहाँ जाना पड़ेगा उनको, हॉस्पिटल जाना पड़ेगा। क्या देना पड़ेंगे, एक्सपेंसेस देने पड़ेंगे। ये जो कॉस्ट है ये तो ऐड नहीं हुई इसके अंदर, हुँ? ये जो एक्सटर्नलिटीज की कॉस्ट है, ये जो एक्सटर्नलिटीज की कॉस्ट है ये तो इसके अंदर ऐड नहीं हुई, तो ये जो फाइनल प्राइस है ये एक्चुअल कॉस्ट तो रिफ्लेक्ट ही नहीं कर रही, ये तो खाली जो लगा है पैसे के भाव में खाली वो क्या कर रहा है, रिफ्लेक्ट कर रहा है। एक्चुअल कॉस्ट जो लगी है ये प्रोडक्ट बनाने के अंदर, जो लोगों ने भुगता है, जो लोगों में कॉस्ट बेयर करी है, वो तो यहाँ पर कहीं पर भी नजर ही नहीं आ रही। तो ये क्या बोल रहे हैं, जब एक्सटर्नलिटीज प्रोडक्शन या कंजम्पशन ऑफ गुड्स करती है तो प्राइजेस कभी भी ट्रू कॉस्ट या बेनिफिट तो रिफ्लेक्ट ही नहीं करती, और तभी गवर्नमेंट आती है इंटरवेन करने। कैसे गवर्नमेंट इंटरवेन करेगी पता है, कैसे फाइनल प्राइस के अंदर उसकी प्राइस दिखेगी? वो बोलेगी अगर आपकी फैक्ट्री से इस तरह का कोई भी केमिकल रिलीज होता है, आपको अपने गुड्स पर पच्चीस परसेंट मानो क्या देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। अब इसके अंदर वो पच्चीस परसेंट पैसे क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे। गवर्नमेंट इस तरह से एक्सटर्नलिटीज की कॉस्ट को रिवाइज कर सकती है। अगर गवर्नमेंट इंटरफेयर नहीं करेगी तो क्या कभी भी ये कॉस्ट नजर आएगी इस प्राइस के अंदर? आएगी नहीं। अब गवर्नमेंट ने एनालाइज किया कि यार एक काम हो रहा है, इससे तो बहुत नेगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है, तो वो जो नेगेटिव इंपैक्ट है उसका भुगतान तो इनको करना पड़ेगा। फिर वो टैक्स लेकर आती है, फिर वो अलग अलग तरह की पेनल्टीज लेकर आती है, अलग अलग जैसे और भी करेक्टिव मेजर हो सकते हैं। um, अगर ये एग्जाम्पल लेती हूँ तो गवर्नमेंट ने क्लियर कर रखा है, अगर आपकी फैक्ट्री से हार्मफुल गैसेस रिलीज होती है तो आपको फिल्टर लगाना पड़ेगा, वो गैसेस फिल्टर होके ही एनवायरनमेंट के अंदर जाएगी, ऐसे आप फैक्ट्री ही लगा नहीं सकते। ये भी उनका करेक्टिव मेजर है। बात समझ में आई? सो गवर्नमेंट इंटरफेयर नहीं करेगी तो ये सब चीजें कभी नजर ही नहीं आएगी। और merit goods which are greatly beneficial to the society by the large provided by the government. तुम कितना भी देख लो यार, जितनी भी बेसिक हेल्थ सर्विसेज है, बेसिक education सर्विसेज है, सब कौन प्रोवाइड करता है? गवर्नमेंट तो प्रोवाइड करती ही है, प्राइवेट प्रोड्यूसर्स करते हैं लेकिन वो भी प्रोवाइड करती है।
Production and consumption of demerit goods are controlled with appropriate policies. जैसे कि आप अगर नोटिस करोगे तो जितने भी डीमेरिट गुड्स है, फॉर एग्जांपल अगर सिगरेट प्रोड्यूस होती है तो गवर्नमेंट ने क्लियर कर रखा है भाई वो बड़े बड़े शब्दों में तुम्हें लिखना पड़ेगा कि ये आपकी सेहत के लिए क्या है, हानिकारक है, और उन पे जो टैक्सेस लगते हैं वो बहुत ज्यादा हाई होते हैं। ओके, इंपोर्ट अपन चीजें करते हैं, जो भी डीमेरिट गुड्स हैं उन सबके लिए करेक्टिव मेजर्स गवर्नमेंट लेकर आती है, फिर भी बनते हैं। खैर, these intervention do not imply that market are replaced by government. In it allocation role the government act as a complement rather than substitute. ये क्या बोल रहा है, इन सबसे आप ये मत समझ लेना कि गवर्नमेंट क्या कैप्चर करना चाहती है, पूरा का पूरा बाजार ही कैप्चर करना चाहती है कि नहीं भाई हटो हम ही काम करेंगे, ऐसा नहीं चाहती वो वो सिर्फ बाजार को थोड़ा सा कंट्रोल में लाना चाहती है ताकि बुरी चीजें कम हो, अच्छी चीजें ज्यादा हो। देखो, government's policy focuses on potential for the government to improve the economic performance through its expenditure and tax policy. क्या मैं सही पढ़ रही हूँ? यही है ना आगे। The allocative function in budgeting determines. देखो बजटिंग, budget क्या होता है हमारे देश में इस साल के लिए गवर्नमेंट की तरफ से कितना पैसा कौन से सेक्टर को जाएगा, कहाँ खर्चा होगा, कहाँ से रेवेन्यू आएगा, बेसिकली यही सब बातें आपके budget के अंदर होती है। ये क्या बोल रहे हैं कि अब गवर्नमेंट कैसे कंट्रोल करती है चीजों को, अपने budget के थ्रू कंट्रोल करती है। जैसे उसके अंदर वो बहुत सारी चीजें लेकर आती है, कौन टैक्स देगा, कितना टैक्स देगा, किस चीज पर टैक्स देगा। अगर समझो कि उसको लगता है कि ना इस साल देश में कपड़ा कम बनना चाहिए, वो कपड़े पर क्या बढ़ा देगी? डेफिनेटली। उसको लगता है कि नहीं यार रेस्टोरेंट की सर्विसेज ये सब क्या होनी चाहिए, बढ़नी चाहिए, खूब बढ़नी चाहिए, वो टैक्सेस क्या कर देगी, कम कर देगी, कम कर देगी, है ना, डेफिनेटली। ओके, क्योंकि जिस चीज को अट्रैक्ट करना है वहां रेट्स क्या कर देंगे, कम कर देंगे, जहां जिस चीज को आपको भगाना है उस चीज पे आप टैक्स रेट ज्यादा कर दोगे। तो ये सब बजटिंग के थ्रू वो काम करती है। How much and on what government revenue will be spent, सबको पता है ना, ये बात तो budget में आती है कि इस बार एग्रीकल्चर को इतने करोड़ रुपए मिलेंगे, इंडस्ट्री को इतने करोड़ रुपए मिलेंगे। The process by which the total resources of the economy are divided among the various uses, the optimum mix of the social good, कितने पब्लिक गुड्स बनाए जाएंगे इस साल, कितने मेरिट गुड्स बनाए जाएंगे। The level of involvement of public sector in the national economy, हम लोग मतलब हम लोग का मतलब है सरकार इस बार इकोनॉमी में कितना पार्टिसिपेट करने वाली है, मतलब कितनी चीजों का नेशनलाइजेशन करेगी, कितनी चीजों का प्राइवेटाइजेशन करेगी, ये भी डिसाइड किया जाता है। और जो रीएलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज हैं वो भी डिसाइड किए जाते हैं। ये सब तरीके हैं गवर्नमेंट के रिसोर्स को एलोकेट करने के। कोई पढ़ेगा आगे? चलो मैं ही पढ़ती हूँ, छोड़ो। The variety of allocation instrument are available by which government can influence resource allocation in the economy. अब देखो गवर्नमेंट कैसे कैसे रिसोर्स को एलोकेट करती है। जैसे कि the government may directly produce an economic goods.
सबसे बड़ा एग्जाम्पल इन्होंने पहले में दिया हुआ है, इलेक्ट्रिसिटी। गवर्नमेंट बोलती है इलेक्ट्रिसिटी मैं ही प्रोड्यूस करूंगी, प्राइवेट प्रोड्यूसर प्रोड्यूस नहीं कर सकते। उसने रिसोर्स का एलोकेशन कर दिया। बात समझ में आ रही है? वो किसके हाथ में दिया है खाली वो रिसोर्स का एलोकेशन? उसने खुद के हाथ में। तो कभी कभी गवर्नमेंट कुछ गुड्स के लिए डायरेक्टली खुद ही उस चीज को अपने हाथ में ले सकती है। दूसरा, the government may direct the resource allocation through incentive and disincentive. देखो जिस चीज को गवर्नमेंट को बढ़ावा देना है उस चीज पर क्या देगी वो? इंसेंटिव। इंसेंटिव पता है ना क्या होता है? कुछ मतलब बताओ इंसेंटिव का, जैसे कि सब्सिडी हो गई, ग्रांट्स हो गई, बेनिफिट्स। मैं अगर नॉर्मल भाषा में बोलूं तो जिस चीज को प्रमोट करना है उसको क्या दे देगी? बेनिफिट्स दे देगी। जिस चीज को रोकना है उसको क्या कर देगी? डिसइंसेंटिव वहां पर दे देगी। इसका मतलब टैक्स रेट बढ़ा देगी, ड्यूटीज बढ़ा देगी, सेस बढ़ा देगी, ये सब चीजों को इंक्रीज कर देगी। गवर्नमेंट में influence the allocation through the legislation and force. कोई एक्ट बना सकती है, कोई लॉ बना सकती है, किसी तरह का भी कोई आ, मतलब किसी भी तरह का कोई भी ये लेजिस्लेशन बना। लेजिस्लेशन का मतलब होता है रूल मेकिंग। लेजिस्लेशन का मतलब क्या होता है? Rule making. तो अपने रूल्स के द्वारा, अपने एक्ट्स के द्वारा भी ये क्या करती है? मार्केट को रेगुलेट करती है। कंपटीशन पॉलिसीज लेकर आती है, मर्जर पॉलिसीज लेकर आती है। आपने कंपटीशन एक्ट जो आप लोगों ने पढ़ा है, कंपटीशन एक्ट नहीं है आपके पास? Okay. Government's regulatory activities such as licensing, controls, minimum wages, directives on location of industry, influence resource allocation. देखो यार, किसी भी चीज पे लाइसेंसिंग करना, कि अगर आपको ये पटाखे बनाने, क्रैकर्स की इंडस्ट्री, आपको लाइसेंस लेना जरूरी है, तो ये क्या है? ये रिसोर्स एलोकेशन है। वो चाहती है इस चीज का काम क्या हो, लिमिटेड हो, और जो भी हो वो मेरे एटलीस्ट मेरी नजर के अंदर हो, तो रिसोर्स को उस तरह से एलोकेट किया गया है। और इन्होंने एग्जाम्पल क्या दिया है? Location of industry. कभी कभी गवर्नमेंट कहती है कि अगर आप बैकवर्ड एरिया में क्या लगाओगे, फैक्ट्री लगाओगे, हम आपका साठ प्रतिशत टैक्स क्या कर देंगे, एग्जाम्प्ट कर देंगे। ये सब क्या तरीके हैं? ये सब खाली रिसोर्स एलोकेट करने के तरीके हैं। उन्होंने बैकवर्ड एरिया में जो रिसोर्सेज हैं उनको ज्यादा यूज में लेना चाहा है, तो रिसोर्स उस तरह से एलोकेट करे हैं। Government set the legal framework, government may adopt any combination of possible remedies. क्या हुआ? ओ, तो तुम्हारे पास तो नोट्स है ना। सो, ये सारी बातें आपके एलोकेटिव फंक्शन के अंदर आती है। हमारा कितनी जल्दी ध्यान जाता है कि गड़बड़ कहाँ है, है ना? ओके, रीडिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन, क्या बात हो गई? मुझे ऐसा लग रहा है जैसे इसको कोई और यूज कर रहा है ना, ऐसा it's like magic.
अरे ये स्नैप से कंट्रोल कैसे हो रहा है?
<coughs> तो जो भी इसे कंट्रोल कर रहा है वो प्लीज कंट्रोल ना करें, है ना, अपने भावनाओं को कंट्रोल करें ताकि,
हनुमान चालीसा करेगा मैडम, भूत आया होगा।
ओ my God, सच्ची में कर, अगर तुम हनुमान चालीसा कर लेते ना अपनी जिंदगी में नॉर्मली तो पता नहीं कितनी मुश्किलों से तुम्हें छुटकारा मिल जाता। अब तुम्हें हनुमान चालीसा याद आ रहा है, हाँ पढ़ लो तुम, उसके लिए तो पढ़ना भी पड़ेगा। <laughs> तो भगवान भी उसी की सहायता करता है जो खुद की सहायता करता है, है ना। God help those who help themselves. तो हम रिक्वेस्ट करें भगवान से, भगवान मैं चाहता हूँ मैं सोऊं खाऊं, पेपर आप लिखाना, ऐसा नहीं होता है। तो वो बोलेगा बेटा पहले पढ़ो, वरना तुम्हारा खाना पीना सोना सब बंद रिजल्ट के बाद। ओके ओके, क्या हुआ? <clears throat> Distract नहीं करूंगी खुद को। The redistribution function, हाँ तो तुम्हारी शक्लें देख के मैं हो जाती हूँ थोड़ा थोड़ा डिस्ट्रैक्ट, क्या करूँ, तो वो खुद को फिर से बैक टू फ्लो लाना पड़ता है। रीडिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन की हम बात करेंगे। भाई ये जो मसग्रेव साहब जी है, इन्होंने तो इतना कुछ लिख दिया, पढ़ना सारा अपने को पढ़ रहा है। ओके, सो अब इन्होंने जो दूसरा पढ़ाव लिखा था जहां पे गवर्नमेंट का इंटरवेंशन बहुत जरूरी है, ये ऐसा कहते हैं, उसका नाम है रीडिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन। ये रीडिस्ट्रीब्यूशन मैंने तुम्हें कल भी एक्सप्लेन किया था वैसे। हाँ हाँ मुझे भी बता दो, मैं भी हंस लूं।
ये सोच रहे थे कि जिसने बुक लिखी उसके पास और कोई काम नहीं।
<laughs> वाओ ग्रेट, क्या सोच है तुम्हारी। जिसने ये बुक लिखी है क्या उसके पास कुछ और, सही बात है, उन्होंने तुम्हारे लिए काम बढ़ा दिया है ना, वो लिखता ही नहीं तो हमारे कोर्स में ही नहीं आता ना।
आइंस्टाइन की चप्पल गिरा था, इसके साथ भी क्या गिरा?
सीरियसली जो भी गिरा था बहुत भारी भरकम था भाई। <laughs> ओके ओके ओके, फिर तो ना आप कह सकते हो कि मैम ये अकाउंट्स भी क्यों बनाई, ये लॉ भी क्यों बनाई, economics भी बनाया ही क्यों, पढ़ाई क्यों बनाई है। हाँ, जहां हमें कैलकुलेटर चलाना पड़ता है वो तो फिर भी ठीक है, जहां हमें दिमाग चलाना और ज्यादा पड़ता है वो गड़बड़ काम है। क्यों? तो यार एक क्वेश्चन ये भी तो हो सकता है कि तुम ca कर ही क्यों रहे हो फिर? अगर तुम करते ही नहीं, तुम घुसते ही नहीं इसमें, तो कुछ करना ही नहीं पड़ता।
कुछ और भी और भी बहुत चीज।
तो तुम फिर दूसरे ऑथर को गाली देते कि भाई तूने ये क्यों लिखा है। कुछ भी करो मतलब गलती दूसरे की है। यही जिंदगी में हम सबसे ज्यादा करते हैं, ब्लेमिंग ऑन, हाँ खाओ पियो और इल्जाम किसी और पे लगा दो, बेस्ट काम है, अपने को लोड ही नहीं लेना अपना। कोई बात नहीं, तुम्हारे पेरेंट्स तुम्हारे लिए इतनी चिंता कर रहे हैं, वो कहते तुम होते ही नहीं तो हमको तुम्हारी चिंता ही नहीं होती। <laughs> चलो बेटा, the redistribution function, ये टॉपिक यहीं पर बंद करेंगे, है ना। अब जो है सो है, जो लिख गया वो तो लिख गया, <laughs> पढ़ना अपने को है। आईसीएआई वालों ने डाला है इसके अंदर बहुत सारा मसाला इस बार। चलो, और मुझे बहुत बेसब्री से इंतजार है इस बार के economics के पेपर का। सच में मैं देखना चाहती हूँ कि इस कोर्स में से वो क्वेश्चन क्या बनाते हैं या किस हिसाब से फ्रेम करते हैं। थोड़ा थोड़ा आइडिया हमें धीरे धीरे मिल रहा है, कुछ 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 इधर उधर से, और क्लैरिटी आ जाएगी। आपके एग्जाम्स आएंगे तब तक, और आपका पहला अटेम्प्ट होगा तो आप एक्सपेरिमेंटल अटेम्प्ट हो, ठीक है, आप पर एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है, सो उससे हमें एक्सपीरियंस होगा। <laughs>
बाकी एम टी पी आर टी पी
हाँ, ऑलमोस्ट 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 तो पता चल ही जाएगा। आपके पीछे जैसे आप मॉड्यूल देखोगे तो हर यूनिट के बाद में भी टेस्ट ऑफ नॉलेज करके पूरा दिया है उन्होंने एमसीक्यूज, तो उससे काफी हद तक आइडिया लग रहा है कि किस हिसाब से क्वेश्चन पुटअप करे जाएंगे। But those are very very few, उतना कम से तो काम नहीं चलेगा। So let M T P come, let R T P come, चीजें आएंगी तो पता चलेगा, और पेपर आएगा तो हम अच्छे से पता चल जाएगा, है ना। चलो, वैसे बात आ रही है ना, एग्जाम्स खिसक सकते हैं,
नहीं मैम, वो इंटर वालों के खिसकेंगे,
हाँ वो तो उन्हीं का लक ऐसा होता है, है ना। तुम्हारा तो वो का वही रहेगा, तुम्हारा तो जून के जून ही रहेंगे एग्जाम्स मोस्टली।
इलेक्शन तो पहले हो जाएंगे।
मतलब इंटर वालों का तो मोस्टली चांसेस है। जब मैंने मेरा इंटर दिया था तब भी इलेक्शंस थे उस साल, सो शिफ्ट हुए थे एग्जाम्स, और बहुत बेकार काम होता है exam शिफ्ट होना। तुमने तो फेस किया है इस बार, राइट? फाउंडेशन वालों ने तो exam ज़्यादा टाइम लेते हैं तो पढ़ाई होती ही नहीं है लास्ट में।
मैम तो भी छह दिन शिफ्ट हुए थे, ज्यादा हुए नहीं।
छह ही दिन शिफ्ट हुए थे,
एक महीना
ठीक है। शुरुआत ही इस बार साल की exam से हुई है, है ना। चलो okay, back to the chapter, the redistribution function. देखो भाई, अगर एक ही लाइन बोलूंगी, if there are if there is no government intervention in the market, कल मैंने क्या बताया था तुम्हें, the poor will become more poor and the richer will become more rich. Okay, तो भाई अमीर आदमी और अमीर, गरीब आदमी और गरीब बन जाएगा अगर गवर्नमेंट इंटरफेयर बीच में नहीं करती है तो। क्या चीज करने के अंदर, इनकम को रीडिस्ट्रीब्यूट करने के अंदर। देखो मैम, ये इनकम रीडिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या होता है, एक अपन बात करते हैं। देखो चलो, इनकम आती कहां से? कोई भी चीज, कोई भी गुड्स या सर्विस क्या हो रहे हैं, प्रोड्यूस हो रहे हैं। अभी जस्ट अपन ने बात करी, उसके लिए क्या यूज किया जाएगा, factors of factors of production use किए जाएंगे। बोलो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन चार कौन कौन से होते हैं? लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर।
हाँ ओके, तो ये चार बेसिकली क्या होते हैं हमारे पास, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, ठीक है। अब देखो ये चारों का यूज करके ही क्या बन रहा है, गुड्स एंड सर्विस बन रहा है। गुड्स और सर्विस बनने से ही क्या जनरेट हो रही है, इनकम जनरेट हो रही है। और वो इनकम जो है ना बेटा, वो डिवाइड भी कहाँ हो रही है, इन चारों में ही हो रही है। अरे जो इनकम जनरेट होगी उसी से तो लैंड को क्या मिलेगा, रेंट मिलेगा, लेबर को क्या मिलेंगे, वेजेस मिलेंगे, कैपिटल पे क्या मिलेगा, नहीं नहीं इंटरेस्ट बेटा, प्रॉफिट नहीं, ठीक है। और एंटरप्रेन्योर पे क्या मिलेगा, प्रॉफिट मिलेगा। तो बेसिकली इनकम डिस्ट्रीब्यूट भी इनमें ही हो रही है, जनरेट भी इनके द्वारा ही हो रही है। अब गवर्नमेंट रीडिस्ट्रीब्यूट कैसे करेगी? गवर्नमेंट डिसाइड कर सकती है कि भाई इस चीज का रेंट इतना होना चाहिए। अगर उसको लगता है कि इस क्लास के पास ज्यादा इनकम जानी चाहिए तो वो क्या बढ़ा सकती है, उस चीज का रेंट बढ़ा सकती है। आपकी इनकम क्या हो गई, रीडिस्ट्रीब्यूट हो गई। अरे आए तो सौ रुपए ही है, अब सौ को डिवाइड कैसे करना है चारों में, वही क्या है आपका रीडिस्ट्रीब्यूशन है। अगर उसको लगता है कि यार इस सेगमेंट के पास पैसे ज्यादा जाने चाहिए, वो क्या बढ़ा देगी, प्रॉफिट मार्जिन, वेजेस और आपका इंटरेस्ट। तो बेसिकली ये चारों चीजों को क्या किया जाएगा, रीडिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, इनके जो रेशियोज हैं उनको ऊपर नीचे किया जाएगा और इससे आराम से गवर्नमेंट क्या करती है, इनकम को रीडिस्ट्रीब्यूट करती है। ऐसा ही करती है ना। देखो और दूसरी बात ये है, कभी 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 क्या गवर्नमेंट या कोई भी चीज है, इनकम हमेशा ना गुड्स या सर्विसेज तीन क्लास के लिए बनती है। एक होता है आपका जो रिच क्लास होता है, अपर क्लास जो होता है, ठीक है, एक मिडिल क्लास लोगों के लिए और एक बिलो पॉवर्टी लाइन या फिर अपन बोल सकते हैं जो आपका पुअर पीपल है उनके लिए, ठीक है। अब जब गवर्नमेंट चाहेगी अब जब गवर्नमेंट चाहेगी कि भाई गुड्स एंड सर्विसेज ज्यादा किसके लिए बनने चाहिए, पुअर लोगों के लिए बनने चाहिए इस साल, तो वो इंफीरियर गुड्स नहीं होते क्या जिनके भाव बहुत कम होते हैं, उनकी जनरेशन क्या करवाएगी, ज्यादा करवाएगी, वहां पर इनकम रीडिस्ट्रीब्यूशन होता है। मिडिल क्लास लोगों के लिए ज्यादा बनने चाहिए तो जो नॉर्मल गुड्स है उनका प्रोडक्शन क्या करवाएगी वो इस साल ज्यादा करवाएगी। उसको लगता है नहीं यार इस साल तो ना यहाँ पर पैसा जाना चाहिए, तो वो लग्जरी गुड्स का प्रोडक्शन क्या करवाएगी, ज्यादा करवाएगी। तो बेसिकली गवर्नमेंट इन सारी चीजों को यूज कर कर क्या करती है, इनकम को रीडिस्ट्रीब्यूट करती है। ओके, देखो बेसिकली डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, आपके रिचर क्लास से पैसा लेकर पुअर क्लास तक पहुंचाना ही क्या है, रीडिस्ट्रीब्यूशन। अब वो उसका डिसीजन है कि इस बार पैसा कहाँ ज्यादा रिक्वायर्ड है। ओके, वो चाहती है कि यार देश में बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट हो तो रिच लोगों के हाथ में पैसा रहेगा तो ही क्या होगा, इन्वेस्टमेंट, बड़े बड़े इन्वेस्टमेंट होंगे, तो वहां पर वो टैक्स रेट्स कम कर देंगी या फिर ये जो आपका ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है इसको चेंज कर देगी तो उनके हाथ में पैसा ज्यादा आएगा। वो चाहती नहीं यार इस बार तो मुझे बी पी एल लोगों को अबव पॉवर्टी लाइन लेकर आना है, मेरा फोकस इन पर है, तो वो उस हिसाब से इनकम को क्या करेगी, रीडिस्ट्रीब्यूट करेगी। यही सारा आपके इस पूरे के पूरे पैराग्राफ के अंदर दिया हुआ है, the redistribution process. बात समझ में आ गई? चलो The distribution responsibility of the government arises from the fact that left to the market, the distribution of income and wealth among individual and society is likely to be skewed, and therefore government has to intervene to ensure a more socially optimal and egalitarian distribution. अरे बहुत भारी भरकम शब्द आ गए चार पांच इसके अंदर। देखो क्या बोलता है, डिस्ट्रीब्यूशन, किसका डिस्ट्रीब्यूशन, किसके रिस्पॉन्सिबिलिटी है? गवर्नमेंट की। क्योंकि लेफ्ट टू the market का मतलब है कि अगर उसको प्राइवेट प्रोड्यूसर्स के हाथ में छोड़ दिया डिस्ट्रीब्यूशन को, तो क्या होगा, जो इनकम और वेल्थ का डिस्ट्रीब्यूशन है वो हमेशा स्क्यूड हो जाएगा। स्क्यूड का मतलब है मूविंग टुवर्ड्स रिचर सेक्शन। क्या है? Moving towards richer section. तो जो इनकम है वो हमेशा कहाँ जाती जाएगी, खाली रिचर सेक्शन के हाथ में ही जाती जाएगी। इसीलिए गवर्नमेंट को क्या करना पड़ता है बेटा, इंटरवेन करना पड़ता है ताकि कौन सी सोसाइटी डेवलप हो सके, इगैलिटेरियन। ये इगैलिटेरियन क्या होता है भाई, कैसा कमाल का शब्द है हुँ? नहीं नहीं, अरे इगैलिटेरियन कम्स फ्रॉम इक्वालिटी, ठीक है। इगैलिटेरियन का मतलब है जहां पर सबके लिए बेनिफिट्स हैं, ओके। तो वो ऐसी सोसाइटी चाहती है जहां पर क्या हो बेटा, सबके लिए बेनिफिट्स। तो आप इसका मतलब भी लिख सकते हो, it is a society where benefits are created for all. Egalitarian, वो ये नहीं चाहती कि स्क्यूड हो चीजें, ओके, खाली रिचर सेक्शन के टुवर्ड्स मूव हो, वो चाहती सोसाइटी कैसी बने, इगैलिटेरियन। इगैलिटेरियन का मतलब है इक्वल, इक्वल का मतलब क्या है, benefits are provided for all, okay. उसके आगे the distributive function of budget is related to basic question for whom should an economy produce goods and services. ये मैंने अभी आपको बताया ना, सबसे बड़ा क्वेश्चन रीडिस्ट्रीब्यूशन में क्या आता है कि गुड्स बनाए किसके लिए, अपर क्लास के लिए, मिडिल क्लास के लिए या फिर लोअर क्लास के लिए। वो गवर्नमेंट का डिसीजन है। Government can redistribute income and wealth either through the expenditure side और through the revenue side of the budget. Simple सी बात है, दो ही साइड होते हैं budget के, एक तो खर्चा कहां करना है, एक पैसा कहां से आएगा, ओके। अब वो दोनों साइड को यूज करके इनकम को रीडिस्ट्रीब्यूट कर सकती है। गवर्नमेंट के पास इस साल मानो दो लाख करोड़ का क्या है, budget है, बहुत बड़ा budget है। अब वो चाह रही है सारा ध्यान, सारा पैसा कहां जाना चाहिए इस बार, पुअर सेक्शन में, एग्रीकल्चरल वाले सेक्शन में जाना चाहिए। तो वो दो लाख करोड़ का जो budget है उसमें से मेजर पोर्शन खर्चा कहां पे करेगी, खाली एग्रीकल्चर के अंदर करेगी। इनकम क्या हो गई, रीडिस्ट्रीब्यूट हो गई। सिंपल सी बात है। इस बार उनका फोकस है कि नहीं, जो आपकी स्टील इंडस्ट्री है उसको मुझे क्या करना है, बढ़ाना है। तो इस बार के budget में सबसे बड़ा खर्चा कहां पर करेगी वो, स्टील इंडस्ट्री पर करेगी। इनकम क्या हो गई, रीडिस्ट्रीब्यूट हो गई। और ऐसे ही रेवेन्यू साइड को यूज करके भी वो इनकम रीडिस्ट्रीब्यूट कर सकती है। बात समझ में आ गई? Okay. The distribution function of government aims at, ये पढ़ो, ये बहुत सिंपल सिंपल सा है। रीडिस्ट्रीब्यूशन क्यों कर रही है, क्योंकि वो कुछ चीजें चाहती है। क्या चीजें बताओ?
Redistribution of income to achieve an equitable distribution of societal Of people in the society.
Exactly, है ना। तो सबसे पहले क्या बोल रहे हैं, रीडिस्ट्रीब्यूशन किया जा रहा है ताकि डिस्ट्रीब्यूशन कैसा हो जाए, इक्विटेबल इगैलिटेरियन सोसाइटी बन जाए। दूसरा मैं पढ़ती हूँ, छोड़ो। Household ensuring increase social welfare, वो रीडिस्ट्रीब्यूशन कर रही है क्योंकि उसका मेजर ऑब्जेक्टिव क्या है, social welfare. Advancing the well being of those member who suffer from deprivation of different type. तीसरी बात क्यों रीडिस्ट्रीब्यूशन कर रही है कि जो लोग डिप्राइव्ड है, डिप्राइव्ड का मतलब हिंदी में क्या बोलूंगी, जिसको कोई चीज नहीं मिलती ना, that is deprived. यार मुझे पानी नहीं मिल रहा तो I am deprived of water, okay. So भाई जिस चीज जिस आदमी के पास जिस चीज की कमी है उसको वो चीज प्रोवाइड करना, ये उसका क्या है, बहुत बड़ा मोटिव है, इसलिए भी वो इनकम को क्या कर रही है, रीडिस्ट्रीब्यूट कर रही है। Providing equality of income of wealth and opportunity, लोगों के पास इक्वल अपॉर्चुनिटी इक्वल वेल्थ हो, इसलिए भी रीडिस्ट्रीब्यूशन करा जा रहा है। और providing security for people who have hardship and ensuring that everyone enjoys a minimum standard of living, कि एटलीस्ट एक मिनिमम स्टैंडर्ड तो हो हर आदमी के जीने का, उतना तो मैं सबको प्रोवाइड कर दूं, ये गवर्नमेंट का मेन ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। जो लोगों की हार्डशिप्स का मतलब है जो लोग दुविधाएं फेस करते हैं, प्रॉब्लम्स फेस करते हैं, उनको कम करने के लिए। और एटलीस्ट यार एक आदमी है जो एक्सेसिवली लग्जरी लाइफ जी रहा है और एक आदमी है जो जीरा मर रहा है, ओके, तो एटलीस्ट एक बेसिक स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग तो आदमी के पास हो, इतना वो इंश्योर करना चाहती है। अब इन्होंने फिर से कुछ एग्जाम्पल दिए यहाँ पे कि किस तरह से रीडिस्ट्रीब्यूशन करा जाता है, ये बातें नहीं होनी चाहिए। ओके, रीडिस्ट्रीब्यूशन कैसे करा जाता है? Progressive taxation of the rich is combined with the provision of subsidy to the poor household. Progressive taxation का मतलब है जितनी हाई इनकम उतना high tax, that is progressive nature. जितना प्रोग्रेस आपकी इनकम करेगी उतना ही ज्यादा आपका टैक्स भी क्या करेगा, रेज होगा। तो ये इंस्ट्रूमेंट्स है, आप इनकम कैसे रीडिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो, आप टैक्सेशन को क्या कर दो, प्रोग्रेसिव, और आप लोग जो सब्सिडी है वो किसको दे दो, पुअर हाउस होल्ड को। इनकम क्या हो जाएगी, रीडिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी। Proceed from progressive taxes used for financing the public services. जितनी भी पब्लिक सर्विसेज है, जैसे कि अभी आपने पब्लिक गुड्स पढ़े ना, तो वो जितने भी पब्लिक गुड्स और पब्लिक सर्विसेज है उसमें किसका पैसा इस्तेमाल होता है, प्रोग्रेसिव टैक्सेस से जो कमाई होती है ना गवर्नमेंट की, वो ही कहाँ यूटिलाइज हो रही है, पब्लिक गुड्स में यूटिलाइज हो रही है। जैसे कि राशन कार्ड होता है है ना, आप उसको अगर जो बिलो पॉवर्टी लाइन वाले लोग होते हैं वो शो कर दें तो उनको जो ये राशन होता है बेसिकली वो मिनिमम उसमें मिलता है ना, एकदम एकदम लो प्राइजेस पर मिल जाता है, ठीक है, ओके। तो बेसिकली अब जितना भी पैसा, अगर गेहूं आपको एक किलो दस किलो सौ किलो दे रहा है कोई भी, तो उसके जो भाव किसान ने लिए होंगे वो तो लिए ही होंगे ना। आपको मतलब अपने को अगर कोई पुअर पीपल है, कोई बिलो पॉवर्टी लाइन पीपल है, उसको वो कितने में मिल रही है, एकदम मानो दो रुपए में मिल रही है, पर क्या सच में किसान ने उसके दो ही रुपए लिए क्या? नहीं ना। तो वो डिफरेंशियल पैसा आया कहाँ से, कौन दे रहा है, सरकार दे रही है। और सरकार किसका पैसा दे रही है किसान को, वो जो हायर क्लास से टैक्स लिया जा रहा है उसका पैसा किसको भरा जा रहा है, वहां पर भरा जा रहा है। इनकम सिंपली क्या हो गई, रीडिस्ट्रीब्यूट हो गई।
एम्प्लॉयमेंट रिजर्वेशन, ये तो बहुत बड़ा एम्प्लॉयमेंट रिजर्वेशन, ये जितने भी रिजर्वेशंस होते हैं, ठीक है, जिसपे इतने लड़ाई दंगे होते हैं, ये भी तो इनकम रीडिस्ट्रीब्यूशन का ही एक इंस्ट्रूमेंट है, टूल है। सीधी सी बात है यार, किसी भी कॉलेज में या किसी भी चीज के अंदर वो बोलते हैं कि अगर तुम जो भी ओबीसी कास्ट हो, एसएससी कास्ट हो या जो भी है, ठीक है, उससे तुमको क्या मिलेगा, ये दस परसेंट तो उनके लिए क्या है, रिजर्व्ड है। अब बाकी नब्बे परसेंट के अंदर से भी कोई अगर ऐसा एक आदमी बचा है जो कि डिजर्व करता था, उसको वो सीट नहीं मिलेगी। क्यों नहीं मिलेगी? क्योंकि क्या लगा रखा है वहां पर, रिजर्वेशन लगा रखा है। रिजर्वेशन क्यों लगा रखा है? क्योंकि उनको क्या करना है, इनकम रीडिस्ट्रीब्यूशन करना है। वो चाहते हैं जो बैकवर्ड क्लासेस हैं, जो लो क्लासेस हैं, उनके लोगों के पास भी क्या हो, पैसा हो, उनके लोगों के पास भी इक्वल क्या हो, अपॉर्चुनिटी हो। इसीलिए क्या किया जाता है, रिजर्वेशंस किए जाते हैं। तो it is a clear tool of income redistribution. Unemployment benefits दिए जाते हैं, जैसे कि जो लोग अनएम्प्लॉयड अनएम्प्लॉयड है ना, उनको अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस दिए जाते हैं। ट्रांसफर में भी पेंशन, पेंशन क्या है, ओल्ड एज लोगों में अगर आप रिटायर भी हो जाओगे तो भी आपको पूरी जिंदगी क्या दिया जाएगा, एक मिनिमम पेंशन दी जाएगी। ये क्या है, इनकम रीडिस्ट्रीब्यूशन है। ओके, कि भाई उनको जरूरत है, भाई जिसके पास ज्यादा है उससे निकाल के जरूरतमंद को पैसा देना, क्या है ये, इनकम रीडिस्ट्रीब्यूशन। तो ये सब इनके एग्जाम्पल है, जैसे कि transfer payment to provide support to under privilege, dependent, physically handicapped, older citizen and the unemployed. Families below the poverty line are provided with the monetary aid and aid in kind. उनको खूब सारी चीजें प्रोवाइड कर देना या पैसा दे देना, ये सब क्या है, इनकम रीडिस्ट्रीब्यूशन है। Regulation of manufacture and sale of certain product to ensure health and well being of consumer. जो चीजें आपकी हेल्थ को डिग्रेड करती है उनके प्रोडक्शन पर रोक लगा देना या फिर उनको लिमिट कर देना, ये भी इनकम रीडिस्ट्रीब्यूशन का ही एक सिग्नल है। Special schemes for backward region जो अपन ने बात करी, ये सब क्या है बेटा, आपका इनकम रीडिस्ट्रीब्यूशन के एग्जाम्पल्स है। उसके बाद in such an optimal budgetary policy toward any distributional changes should reconcile the conflicting goal of efficiency and equity by exercising an appropriate trade-off between them. अब ये लाइन क्या बोलती है, देखो सिंपल सी बात है कि कभी कभी क्या होता है ना, अगर आप, आपकी इच्छा तो बहुत अच्छी है, आपका मानस क्या है कि आप लोग को क्या करना है बेटा, एफिशिएंटली किसी भी रिसोर्स को एलोकेट करना है और इनकम को रिडिस्ट्रीब्यूट करना है, लेकिन कभी कभी ना इससे डीमोटिवेशन भी मिलता है। अब तुम कह रहे हो कि ना जितना ज्यादा पैसा कमाओगे ना उतना ही ज्यादा हम तुमसे क्या लेंगे, टैक्स लेंगे। अब जो रिचर सेक्शन है वो क्या सोचेगा, अगर ये गुड्स मैं बनाऊंगा और इस पे क्या है, टैक्स रेट क्या है, बहुत ही ज्यादा हाई है, इससे अच्छा इसको बनाओ ही मत। ओके, वो क्या होते हैं, किसी भी चीज को बनाने में या किसी भी चीज को प्रोड्यूस करने में क्या आता है, उससे डीमोटिवेशन आता है। हालांकि उनका जो इंटेंशन है गवर्नमेंट का वो बहुत अच्छा है, लेकिन कभी कभी ये चीज लोगों में डीमोटिवेशन भी क्रिएट करती है। अब कितने सारे बच्चे ऐसे हैं जो सोचते हैं यार इस फील्ड में तो मैं जाऊंगी नहीं, यहाँ तो रिजर्वेशन है, अपना तो नंबर आना, जनरल कैटेगरी का कैटेगरी का नंबर यहाँ पर आना ही नहीं है। बच्चे वहां जाने से क्या हो रहे हैं, डीमोटिवेट हो रहे हैं। हालांकि गवर्नमेंट का ये इंटेंशन नहीं था कि लोग डिमोटिवेट हो, लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता है। ये इनकम रीडिस्ट्रीब्यूशन के चक्कर में ना बहुत ज्यादा लोग क्या हो जाते हैं, डिमोटिवेट हो जाते हैं। इसीलिए गवर्नमेंट को ये जो इक्विटी और एफिशिएंसी है इनके बीच में क्या बनाना पड़ता है, बैलेंस बनाना पड़ता है कि यार इतना ही रीडिस्ट्रीब्यूशन करो कि लोग आपके डिमोटिवेट भी ना हो और इंफीरियर लोगों को हेल्प भी मिल जाए। तो वो अपने बजट्स के थ्रू और पॉलिसीज के थ्रू इसमें एक बैलेंस बनाकर चलती है। फिर भी लोग सेटिस्फाइड नहीं है। पर एक सोचने की बात है, सरकार जाए तो जाएगा, है ना, अगर वो उस सेक्शन को हेल्प नहीं करेगी तो वैसे प्रॉब्लम, ओके, अगर वो रिचर सेक्शन को हेल्प नहीं करेगी तो तो बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि अल्टीमेटली सोसाइटी रन तो वही लोग कर रहे हैं, आप चाहे माने या कोई नहीं माने, अल्टीमेटली सोसाइटी रनिंग उन्हीं के हाथ में ही होती है। सो हर तरफ से दिक्कत है गवर्नमेंट को, इसीलिए खूब सारे फंक्शंस उसको परफॉर्म करने पड़ते हैं। क्या समझ में आ रहा है इनकम रिडिस्ट्रीब्यूशन? अरे बता दो, बोलो बोलो मैम, लिख के थोड़ी आना है हमें, है ना, हम तो ऑब्जेक्टिव टाइप करके आएंगे। बताओ बताओ जल्दी से, स्टेबलाइजेशन पर चलेंगे आगे। बोलो, इनकम रिडिस्ट्रीब्यूशन मींस और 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 बोलो, कौन से कौन से एग्जांपल्स बताएं इसमें रीडिस्ट्रीब्यूशन के, कैसे कैसे इनकम रीडिस्ट्रीब्यूट हो सकती है? Progressive taxation, subsidy to lower class और
Employment reservation.
Employment reservation और
Unemployment.
Unemployed को benefits plus other benefits also, जैसे कि ओल्ड एज या डिपेंडेंट लोगों को या हैंडीकैप लोगों को बेनिफिट्स देना, और
Monetary aid.
और
Special schemes.
Special schemes लेकर आना। तो ये सारा आपका इनकम रिडिस्ट्रीब्यूशन के तरीके हैं। और उससे पहले दिया इनकम रिडिस्ट्रीब्यूशन का कारण क्या है। उसके बाद अगला फंक्शन जो यहाँ दिया गया है वो है स्टेबलाइजेशन फंक्शन। और ये जो बच्चे, मैं जिन वर्ड्स का मीनिंग एक्सप्लेन कर रही हूँ, जो लिख नहीं रहे हैं, इतने होशियार हो कि तुमको आगे तक याद रहेगा? याद नहीं रहेगा आगे। तुम लिखो भाई, ऐसे पेन पेंसिल हाथ में रखो। मैं एक चीज दिखाती हूँ, देखो ये मेरी बुक है, है ना, I know the meanings, मुझे चीज का पता है, फिर भी तुम मेरी बुक देखना, this is my book. मतलब बीइंग अ टीचर ऑल्सो मैं इतना मैं, मतलब मेरी, मुझे तो ना ऐसा लगता है मेरा पेज कोई खाली है तो इसका मतलब मुझे वो आता ही नहीं, और तुमको तो exam देना है फिर भी you are, तुम लिखते नहीं हो या हाईलाइट नहीं करते हो या फिर उसका मीनिंग नहीं लिख रहे हो, it's very unbelievable for me. मेरी कोई भी, चाहे तुम किसी भी लेवल पे कोई भी किताब उठाकर देख लो, ऐसी ही बुक मिलेगी ऑलमोस्ट हमेशा।
और चाहे कितनी भी बार मैं उसको पढ़ा चुकी हूँ, लेकिन मैंने मैं जब भी रीड करती हूँ I again write again write, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि उससे रिवाइज होता है या चीज़ मुझे बाद में याद रहती है। कोई एग्जाम्पल मुझे ना ऐसे पढ़ते पढ़ते क्लिक हो गया, यार मैं पढ़ाऊंगी, हो सकता है जब मुझे क्लिक ना हो वो चीज़, तो मैं फटाफट से हिंट करके उसको लिख लेती हूँ कि हाँ यार ये पढ़ाऊंगी तो ये मुझे बोलना है वहाँ पर। ओके, तो चीज़ें लिखने से क्या होता है, आपकी मेमोरी ठीक है भगवान के दया से बहुत अच्छी होगी, लेकिन you never know, है ना। इसीलिए चीज़ों को छोटा छोटा हाईलाइट करना, लिख लेना बहुत ज़रूरी होता है बेटा, क्योंकि आप जब लास्ट टाइम पे exam देने जाते हो तब आप सब कुछ नहीं पढ़ सकते। आप इतना सारा थोड़ी पढ़ोगे लास्ट डे पर, नहीं पढ़ सकते ना, कितने चैप्टर्स है, कितना मटीरियल है। तो चीज़ों को, इंपॉर्टेंट चीज़ों को हाईलाइट करना पढ़ते पढ़ते और उसको ये सब लिखना, मीनिंग्स वगैरह बहुत ज़रूरी है। किसी को कुछ याद नहीं रहता बाद में, पढ़ाया हुआ कॉन्सेप्ट सबको याद रहते हैं, लेकिन जो ये टिपिकल वर्ड्स हैं इनके मीनिंग्स कभी कभी हम स्किप कर देते हैं। तो इसीलिए इसीलिए मैं बोलती हूँ कि लिख लो, और तुम फिर भी नहीं लिख रहे हो। बहुत सारे बच्चे, गजब के बच्चे। हंस क्यों रही रे तू, लिख रही क्या? देखा नहीं, ऐसे ही दिखा दे, मेरी आंखें बहुत तेज है। हाँ गर्ल्स से तो फिर भी मुझे थोड़ा थोड़ा ऐसा लगता है, ये पीछे तो बच्चे बच्चे ऐसे तो मतलब लिखो भी, बाकी अपना अपना पढ़ने का तरीका है, you do what you like, लेकिन मैं तो खाली सजेशन दे सकती हूँ बस। कुछ कुछ बच्चे, मैं इंटर में जब पढ़ाती हूँ तो there are few students जो इतनी सुंदर बुक रखते हैं। एक बार तो मैंने एक बच्चे की बुक ही ले ली थी उसके पास होने के बाद कि भाई तेरी बुक तो मुझे दे दे, मतलब इतने सुंदर वो उन्होंने आंसर वो लिख रखे हैं हिंदी के अंदर और इंग्लिश के अंदर, और वो स्टिकी नोट्स लगा के, और पता नहीं I can never do that, ठीक है, मेरी बुक हमेशा मैसी मिलती है, ऐसे सुंदर नहीं मिलेगी कभी भी। तो इतने अच्छे अच्छे बच्चे थे कुछ, वो लिटरली स्टिकी नोट्स लगाकर नोट्स लिखते थे यार। मैं जो एक्सप्लेन करती थी ना, जैसे साइड में ग्रीन पिंक येलो, मैं कहा यार ये गजब की किताब है मुझे दे दे। <laughs> मैंने उसकी बुक ही ले ली थी लिटरली कि यार मुझे ये बुक चाहिए, और बहुत मैं इससे पढ़ाऊंगी तो मुझे मैं और अच्छा पढ़ा पाऊंगी शायद अगली बार। तो इतना अच्छा वो लोग लिख के रखते हैं। कुछ बच्चों की बुक्स एकदम ब्लैंक, ऐसा लगता है आज ही खरीद के लाए हैं, एकदम <laughs> यूज ही नहीं करी गई, पूरा कोर्स हो जाता है। तो अपना अपना तरीका है, लेकिन वो स्टिकी नोट्स वाले में हेल्प बहुत मिलती है आगे जब पढ़ते हैं। और ऐसा नहीं है खाली गर्ल्स, हाँ बॉयज़ भी बहुत अच्छा लिखते हैं, ऐसी बात नहीं कि खाली लड़कियां ही लिखती है अच्छा। और तुमको अगर ये लग रहा है ना, मतलब मुझे क्या लगता है मोस्टली कि ना थ्योरी पढ़ते पढ़ते बच्चा सोचता है कि ये सब मैं पढ़ी क्यों रहा हूँ, ओके, लेकिन ca के अंदर अब तो तुम्हारे लिए फिर भी आसान है क्योंकि ये जो थ्योरी पेपर से ऑब्जेक्टिव है। आप जब इंटर में आओगे तो there are so many papers which are theory, और सारे क्या हैं, तो तुमको थ्योरी पढ़ने की हैबिट, उसको समझने की और उसको याद करने की हैबिट बनानी ही पड़ेगी। ऊपर ऊपर से बस खाली ये सुन लो सुन लो ऐसा नहीं, तुमको उसको पढ़ने की मतलब यू आपको ना फाइनल तक ये हैबिट डालनी ही पड़ेगी कि थ्योरी पढ़नी है। क्योंकि मुझे पता है बीइंग मैं स्टूडेंट भी रही हूँ यार, मैं अभी मतलब टीचर बनने के बाद भी मुझे ऐसा लगता है कि हाँ यार थ्योरी पढ़ना अपने आप में एक टास्क है, पढ़ाना तो बहुत ही बड़ा टास्क है, पढ़ना भी बहुत बड़ा टास्क है, ठीक है। लेकिन आपको ये हैबिट अभी से डेवलप कर लेनी चाहिए, क्योंकि अभी तो आप ऑब्जेक्टिव के लिए थ्योरी पढ़ रहे हो, फिर आप सब्जेक्टिव के लिए पढ़ोगे, और तब आप ये बहाना नहीं दे सकते कि यार थ्योरी कैसे पढ़ें यार कैसे करें, वो पढ़नी ही पड़ेगी तुमको। ca में अगर तुम घुस गए ना और फाइनल में तो ऐसी भर भर के थ्योरी, अकाउंट्स भी थ्योरी है फाइनल के अंदर, फिफ्टी फिफ्टी है, फिफ्टी फिफ्टी प्रैक्टिकल आता है, fifty percent portion A S Ind A S आता है, सब थ्योरी आता है, सब कुछ प्रैक्टिकल सब्जेक्ट भी। So a lot of things are to be done, अभी तो आप बहुत शुरुआत में हो। ओके, स्टेबलाइजेशन फंक्शन अपन लोग करेंगे बेटा। Macro economic stability is said to exist when, एक मिनट शांति। ओके, सबसे पहले देखो यही होता है जब बात करने लग जाते हैं, मैंने स्टेबलाइजेशन का मतलब तो बताया नहीं, मैं सीधा पढ़ने लग गई। स्टेबलाइजेशन का मतलब क्या होता है? इकोनॉमी को बैलेंस करना, प्राइसेस ना ज्यादा हाई होनी चाहिए ना ज्यादा कम होनी चाहिए, क्या होनी चाहिए? स्टेबल। आउटपुट ना ज्यादा ओवर होना चाहिए ना कम होना चाहिए, जितना जरूरत है उतना ही होना चाहिए, that is stabilization. Stabilization कब होगा बेटा? स्टेबलाइजेशन सिर्फ और सिर्फ तब हो सकता है जब आपके सारे के सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, सारे के सारे आपके मैक्रो इकोनॉमिक वेरिएबल्स क्या होंगे, बैलेंस्ड होंगे, जैसे कि एम्प्लॉयमेंट, जैसे कि आउटपुट, जैसे कि इन्फ्लेशन, ये सारे क्या होंगे, बैलेंस्ड होंगे, तभी आपकी इकोनॉमी क्या होगी, बैलेंस होगी। Okay, macro economic stability is said to exist when an economy's output is equal to its production capacity. देखो यहाँ पे आपको छोटे छोटे इक्वेशंस दी गई है कि स्टेबलाइजेशन कब होगा, जब देश का आउटपुट और उसकी प्रोडक्शन कैपेसिटी क्या होगी, मैच होगी। इसका बेसिकली मतलब क्या है बेटा कि जितना भी आपका आउटपुट है अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी के साथ मैच करे, कि यार इस चीज में, इस रिसोर्स में सौ चीजें प्रोड्यूस करने की कैपेबिलिटी है, तो वो ना ही तो अंडर यूटिलाइज हो और ना ही ओवर यूटिलाइज होना चाहिए। दूसरा, the economy's total spending is equal to its total output. Basically जितना भी आउटपुट बन रहा है वो सारा जब बिक जाता है ना, हम उसको बोलते हैं कि सारा खर्चा और सारा आउटपुट क्या हो गया है, मैच हो गया, मतलब कुछ भी अनसोल्ड नहीं रहता। अगर अनसोल्ड रहा है इसका मतलब आपने जरूरत से ज्यादा प्रोड्यूस किया था। और तीसरा, the economy's labour resources are fully employed, इसका मतलब अनएम्प्लॉयमेंट नहीं होगा। तो तीनों चीजें जब बराबर होंगी तो ही क्या होगा, आपका इकोनॉमी स्टेबलाइज होगी। सॉरी, और उसके बाद आता है inflation is low and stable.
पीछे से बाहर निकाल दूंगी मैं क्लास से डेफिनेटली। ओके, तो आपका जो इन्फ्लेशन है वो लो और स्टेबल रहेगा। इसका मतलब है इन्फ्लेशन कम से कम रहना चाहिए और स्टेबल रहना चाहिए। महंगाई ज्यादा किसी को भी पसंद नहीं होती बेटा, लेकिन लेकिन अगर बहुत ज्यादा कम हो जाएगा तो क्या हो जाएगा? हम्म समझो कि कोई चीज अगर सौ रुपए की होनी चाहिए वो दो सौ की हो जाए तो इन्फ्लेशन है, प्रॉब्लम है। कम होना चाहिए, लो होना चाहिए, स्टेबल होना चाहिए। पर वो दो रुपए की हो जाए तो दो रुपए की हो जाए तो क्या वो बात अच्छी है? सौ की चीज दो में बिकना क्या अच्छा है? नहीं है। उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी? खत्म हो जाएगी, और सप्लाई क्या हो जाएगी? अति में उसकी बढ़ जाएगी, डिमांड ही नहीं रहेगी चीजों की। बात समझ में आ रही है? हाँ, डेफिनेटली इकोनॉमी फेल होगी ही होगी। तो इसीलिए इन्फ्लेशन कम रहना चाहिए लेकिन स्टेबल रहना चाहिए। मतलब जनरली बोला जाता है कि टू परसेंट तक इन्फ्लेशन रहना चाहिए, इतना तो एटलीस्ट रहना ही चाहिए। और इससे ज्यादा हो जाता है तो फिर ठीक है, वो ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है, लेकिन एटलीस्ट इतना तो होना ही चाहिए। तो लो एंड स्टेबल होना चाहिए। The theoretical rationale for the stabilization function of the government is derived from the Keynesian proposition that a market economy does not automatically generate full employment and price stability and therefore the government should pursue deliberate stabilization policy. सीधी सी बात है, आपकी इकोनॉमी अपने आप स्टेबल नहीं हो सकती, गवर्नमेंट को उसमें इंटरफेयर करना पड़ेगा उसको स्टेबल करने के लिए। कैसे करेगी? The government and the country's central bank promote full employment and price stability through prudent fiscal policy and monetary policy. अब यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, ठीक है, यहाँ से आपका टॉपिक चालू होता है। बेसिकली इकोनॉमी को स्टेबलाइज करने के दो तरीके हैं सरकार के पास, एक है आपकी fiscalpolicy और दूसरी है आपकी perfect monetary policy. Fiscal policy का मतलब क्या होता है बेटा? fiscalpolicy का मतलब है जब आपके टैक्सेशन और एक्सपेंडिचर को यूज करके किसी भी चीज को नॉर्मलाइज स्टेबलाइज किया जाता है, वो होती है fiscalpolicy. और मॉनेटरी पॉलिसी का मतलब है जैसे कि आपके जो बैंक रेट्स बेसिकली जो होती है या जो इंटरेस्ट रेट्स होती है, इनको यूज में लेकर आप गवर्नमेंट कोई भी काम कर रही है। तो गवर्नमेंट के पास दो हथियार है इकोनॉमी स्टेबलाइज करने के, पहला है fiscalpolicy के द्वारा और दूसरा है मॉनेटरी पॉलिसी के द्वारा। बात समझ में आ गई कि क्या बोला है? fiscalpolicy का क्या बताया मैंने? fiscalpolicy का मतलब policies in relation to tax and expenditure. Okay, ये वैसे आपने इलेवन ट्वेल्थ में भी पढ़ा होगा बहुत fiscalpolicy. Perfect, okay. और मॉनेटरी पॉलिसी में आपके जो भी आर बी आई के बारे में जितना भी आपने पढ़ा है, आपका जो रेपो रेट है, रिवर्स रेपो रेट है, बैंक रेट है, इंटरेस्ट रेट है, सारा यहाँ पर इंक्लूड हो जाता है। उसके बाद in absence of the appropriate corrective intervention by government, the instabilities that occur in the economy in the form of recession, inflation etcetera may be prolonged for longer periods, causing enormous hardship to the people, especially the poorer section of the society. तो बेसिकली अगर गवर्नमेंट इंटरफेयर नहीं करेगी तो क्या होगा, बहुत ज्यादा पुअरर सेक्शन को प्रॉब्लम होगी और उनको बहुत ज्यादा हार्डशिप्स फेस करनी पड़ेगी।
It is also possible that a situation of stagflation may arise. देखो स्टैगफ्लेशन क्या होता है, कितने सारे शब्द है ना हमारे पास, इन्फ्लेशन, डिफ्लेशन, स्टैगफ्लेशन। स्टैगफ्लेशन क्या होता है? अति में इन्फ्लेशन हो जाना, महंगाई होना क्या कहलाता है? इन्फ्लेशन। अति में इन्फ्लेशन हो जाना क्या कहलाता है? स्टैग्नेंट पोजीशन हो गई भाई, अब अति हो गया, ठीक है। और जब इन्फ्लेशन के साथ अनएम्प्लॉयमेंट मिल जाता है, इस सिचुएशन को क्या बोलते हैं हम? स्टैगफ्लेशन। तो इक्वेशन क्या बनती है? Stagflation is equal to inflation plus unemployment. मैंने वैसे आगे आपके लिए लिखा हुआ भी है नोट्स के अंदर, इसका मतलब क्या है? A state of affairs in which inflation and unemployment exist side by side. जब ये दोनों चीजें मिल जाती है तो अति में बुरी दशा हो जाती है एक्चुअली उस टाइम पर हमारी इकोनॉमी की, वो कहलाती है आपकी स्टैगफ्लेशन। स्टैगफ्लेशन में भी कंटेजियस, कंटेजियस का मतलब क्या होता है? जो फैलती है। अगर एक देश में स्टैगफ्लेशन आएगा ना, सब देशों में स्टैगफ्लेशन आने के चांसेस रहते हैं, क्योंकि इतना ज्यादा आजकल एक्सपोर्ट और इंपोर्ट होता ही है। The stabilization function is concerned with the performance of the aggregate economy in terms of, देखो आपको अगर स्टेबलाइजेशन लाना है अपने देश में, ना इन्फ्लेशन ना डिफ्लेशन ना स्टैगफ्लेशन, तो आपको लेबर एम्प्लॉयमेंट की तरफ ध्यान देना पड़ेगा, आपको ओवरऑल आउटपुट और इनकम की तरफ ध्यान देना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा कि जनरल प्राइस लेवल क्या है, आपको इंटरनेशनल पेमेंट, इंटरनेशनल पेमेंट का मतलब पता है तुमने बैलेंस ऑफ पेमेंट सुना है? B O P, B O P accounts क्या होते हैं? हम दूसरे देश से कितना पैसा मांगते हैं और कितना उनको चुकाना है, उसका जो बैलेंस होता है that is the balance of payment, उसको बैलेंस करना और इकोनॉमिक ग्रोथ को देखना, ठीक है। ये सारे फैक्टर्स आपको कंसिडर करने पड़ेंगे अगर आपको अपने देश में क्या चाहिए, स्टेबलाइजेशन चाहिए। अब देखो इन्होंने सेम बात जो ऊपर अपन ने बोली है ना, वो यहाँ पर फिर से लिखी हुई है, आपके लिए पॉइंटर्स में लिखा हुआ है कि एक दो चीजें होती है, एक मॉनेटरी पॉलिसी के द्वारा और एक fiscalpolicy के द्वारा। फटाफट कोई पढ़ेगा मॉनेटरी पॉलिसी क्या होती है?
Monetary policy works through controlling the size of money supply and interest rate in the economy, which in turn would affect consumption, investment, and prices.
मतलब मनी सप्लाई को कंट्रोल करना क्या है? मॉनेटरी पॉलिसी। और fiscal,
For stabilization purpose, attempts to direct the actions of individuals and organizations by means of its expenditure and taxation decisions.
तो दो ही चीज आपको हाईलाइट करनी है यहाँ पे। fiscalpolicy का मतलब है एक्सपेंडिचर और टैक्सेशन डिसीजन को यूज करना। ये हाईलाइट कर लेना है ना, ये कभी भी आपके उसमें एम सी क्यू में पूछ सकते हैं लोग कि ये लोग बोलेंगे कि ना एक्सपेंडिचर और टैक्सेशन डिसीजन को कौन सी पॉलिसी में यूज किया जाता है, ऑप्शन में देंगे मॉनेटरी, फिस्कल और भी अलग जैसे एग्जिम पॉलिसी या कोई भी तरह का वो लोग और अदर ऑप्शन दे सकते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि ये चीज fiscalpolicy में यूज करी जाती है। मनी सप्लाई किस में यूज करा जाता है? मॉनेटरी पॉलिसी में यूज करा जाता है। Don't worry, आज यहीं तक कराऊंगी तुमको, ठीक है। खाली स्टेबलाइजेशन कर लो, सेंटर स्टेट फाइनेंस कल करेंगे। हेलो क्लास प्लस, हाँ ठीक है ठीक है।
हाँ जी, मतलब मैंने कहा क्या कि बस इतना ही करेंगे, ये तो बोला कि चलो, ये तुमसे ज्यादा समझता है यार। हाँ बताओ, ये तो तुमसे भी ज्यादा समझता है,
हमारे साथ साथ ही हमारे
हमारे सुख दुख का साथी है ये ना। कल सेंटर स्टेट फाइनेंस खत्म कर दूंगी, यूनिट टू के नोट्स तुमको परसों मिल जाएंगे। बहुत थोड़ा सा है, कुछ भी नहीं है सेंटर स्टेट फाइनेंस में, खाली फैक्ट्स एंड फिगर्स दे रखे हैं। हो जा भाई, तुम तो चुप हो जाओ, ठीक है ना, थोड़ा सा है, पढ़ो ना बुक से प्लीज। देखो, during recession a During recession, in order to ensure income protection, the government increases its expenditure or cuts down the taxes or adopts a combination of both to aggregate the demand is kept stable or even boosted up with many more, more money put into hands of the people. देखो इन्होंने दो कंडीशन बताई है, पहले बताई है रिसेशन की। रिसेशन क्या होता है? डाउनफॉल, मतलब मंदी। ओके, तो रिसेशन का मतलब आपने क्या बोला? मंदी आ जाना, बेसिकली डाउनफॉल हो गया, डिमांड ही नहीं है यार देश के अंदर। एक मिनट, देश की इकोनॉमी में डिमांड कब होगी? जब लोगों के हाथ में पैसा होगा तो ही तो क्या बढ़ेगी? डिमांड। जब डिमांड बढ़ेगी, सुनो मंदी का दौर है, अगर गवर्नमेंट ने लोगों के हाथ में पैसा दे दिया तो क्या बढ़ेगी? डिमांड बढ़ेगी। डिमांड बढ़ेगी तो क्या बढ़ेगा? प्रोडक्शन बढ़ेगा। डिमांड होगी तो ही तो चीजें प्रोड्यूस होगी ना। प्रोडक्शन बढ़ेगा तो क्या जनरेट होगी? इनकम। इनकम जनरेट होगी तो चीजों की क्या होगी? सप्लाई, सॉरी सप्लाई होगी। सप्लाई होगी तो क्या जनरेट होगी? इनकम। इनकम जनरेट होगी तो लोग फिर से और चीजों की क्या करेंगे? डिमांड करेंगे। ये साइकिल आपका स्टेबलाइज हो जाएगा। तो ये क्या बोलते हैं, जैसे कि एग्जाम्पल में जब रिसेशन का टाइम होता है तो लोग अपना, सॉरी गवर्नमेंट क्या करती है, अपना एक्सपेंडिचर इंक्रीज कर देती है। एक्सपेंडिचर इंक्रीज करने का मतलब क्या है? वो लोगों को पैसा देती है, लोगों में एक्सपेंडिचर को इंक्रीज कर देती है और टैक्सेस को क्या कर देती है? कम कर देती है। टैक्स कम होंगे तो लोगों के हाथ में पैसा बचेगा, बचेगा तो क्या क्रिएट होगी? डिमांड क्रिएट होगी। डिमांड क्या हो जाएगी? स्टेबलाइज हो जाएगी और मंदी के दौर से लोग बाहर आ जाएंगे, ठीक है। और उल्टा, ओके, जब उसको लगता है कि यार लोगों के हाथ में इतना पैसा नहीं होना चाहिए क्योंकि अति में डिमांड है, सप्लाई तो कर ही नहीं पा रहे हम, तो क्या होगा? प्राइजेस बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। प्राइजेस बढ़ेगी तो क्या क्रिएट होगा? इन्फ्लेशन, और स्टैगफ्लेशन के चांसेस वहां पर फिर बढ़ जाते हैं। उस टाइम पर फिर वो क्या करेगी बताओ? डिमांड कम करना चाहेगी ना, कैसे करेगी कम?
टैक्सेस बढ़ा के एक्सपेंडिचर को कम करके। तो फिर इस तरह से भी वो इकोनॉमी को स्टेबलाइज कर सकती है। देखो दो चीजें होती है, एक पॉलिसी होती है एक्सपेंशनरी पॉलिसीज, ठीक है, और एक होती है आपकी कॉन्ट्रैक्शनरी fiscalpolicies. ओके, जब आपकी टैक्स रेट बेसिकली इनको कम करनी होती है, लोगों के हाथ में पैसा देना होता है, उसको हम कहते हैं एक्सपेंशनरी पॉलिसी। एक्सपेंड करना चाहती है वो चीजों को, ठीक है, डिमांड बढ़ाना चाहती है। और जब उसको टैक्सेस ज्यादा करके लोगों के हाथ में पैसा कम छोड़ना होता है, उसको हम बोलते हैं कॉन्ट्रैक्शनरी fiscalpolicy. तो वो इन दोनों fiscalpolicy का यूज करके हाई डिफ्लेशन और हाई इन्फ्लेशन को सॉल्व कर सकती है। तो डिफ्लेशन में कौन सी यूज होगी बेटा? डिफ्लेशन में कौन सी यूज होगी? एक्सपेंशनरी। लिख लो तुम, एक्सपेंशनरी का मतलब क्या होता है? एक्सपेंशनरी यूज होती है डिफ्लेशन में, ऐसा लिख लो, तुमको थोड़ी क्लैरिटी आ जाएगी। और डिफ्लेशन का मतलब है जब आपकी टैक्स रेट सरकार क्या करना चाहती है, कम करना चाहती है, एक्सपेंडिचर को बढ़ाना चाहती है। और कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसीज यूज होती है इन्फ्लेशन के दौरान, जब सरकार टैक्स को क्या करेगी, बढ़ा देगी और एक्सपेंडिचर को क्या कर देगी, कम कर देगी, ठीक है। इस केस के अंदर डिमांड आपकी बढ़ जाएगी और इस केस के अंदर डिमांड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ये आपके दोनों पॉलिसीज का समरी है। और इस तरह से budget का यूज करके कभी सरप्लस और कभी डेफिसिट, वो चीजों को स्टेबलाइज करती है। ये दोनों पॉलिसी समझ में आई ना कि कैसे गवर्नमेंट लोगों के हाथ में पैसा ज्यादा दे रही है और कम दे रही है ताकि इकोनॉमी क्या हो जाए, स्टेबल हो जाए। मंदी से निकालना जरूरी है, इन्फ्लेशन को कम करना जरूरी है, दोनों ही चीजों में इन पॉलिसीज को इस्तेमाल किया जाता है। तो ये है आपकी स्टेबलाइजेशन पॉलिसीज।